Hello everyone, welcome to Shweta Patwa's recipe. आज हम बनाएंगे sev khamani. sev khamani Surat का मशहूर street food है, जो कि खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है और बहुत ज़्यादा हेल्दी भी होता है, क्योंकि यह बहुत ही कम तेल में बनकर तैयार हो जाता है। और इसे हम बिना लहसुन प्याज के बना रहे हैं। तो इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक कप चने की दाल को तीन घंटे पहले पानी में भिगोकर रख दिया था और दाल अच्छी तरह से फूल चुकी है। आप यदि इसे सुबह के नाश्ता में बनाना चाहते हैं तो आप इसे रात में ही पानी में डालकर रख दें और इसे अब हम एक ग्राइंडिंग जार में डाल देंगे। अब इसमें डालेंगे दो हरी मिर्च कट करके, आधा इंच का अदरक का टुकड़ा लिया है तो इसे भी छोटे-छोटे पीसेस में हम कट कर देंगे। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच नमक, नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डालें, एक चुटकी हींग, एक चौथाई कप पानी, आधा कप दही। आप दही की जगह इसमें एक मीडियम साइज़ के नींबू का रस भी डाल सकते हैं। यदि आप नींबू का रस डालें तो फिर इसमें पौन कप पानी डालें और अब हम इसे ग्राइंड कर लेंगे। तो इसे बहुत ज़्यादा चिकना या बहुत ज़्यादा दरदरा नहीं पीसना है, बस थोड़ा दरदरा ही इसे रखना है। और अब इसे हमने पीस लिया है। अब हम इसके लिए स्टीमर तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ हमने एक भगोना लिया है, तो इसमें दो गिलास पानी डाल देंगे और नीचे एक स्टैंड रख देंगे और ढककर पानी को गर्म होने देंगे। और अब हम इस बैटर में एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा डालेंगे। आप बेकिंग सोडा की जगह आधा चम्मच इनो फ्रूट साल्ट भी डाल सकते हैं और इसे मिक्स कर देंगे। इसे बहुत ज़्यादा नहीं फेंटना है, सिर्फ हल्के हाथ से इसे मिक्स करना है। अब हमने एक प्लेट ली है तो इसे ऑयल से ग्रीस कर लिया है। इस प्लेट में इस बैटर को डाल देंगे और बैटर को अच्छी तरह से फैला देंगे। और अब पानी भी गर्म हो चुका है तो इस बैटर वाली प्लेट को धीरे से इसमें रख देंगे और इसे ढककर पंद्रह मिनट तक मीडियम फ्लेम पर स्टीम होने देंगे। इसे स्टीम करते हुए पंद्रह मिनट हो चुके हैं और अब इस प्लेट को हम धीरे से निकाल लेंगे और इस खमनी को दस मिनट तक के लिए थोड़ा ठंडा होने देंगे। यह ठंडा हो चुका है तो कट कर लेंगे।
और अब एक एक पीसेस निकाल कर क्रम्बल कर लेंगे। तो यहाँ हमने सारे पीसेस को क्रम्बल कर लिया है और अब हमने एक कढ़ाई गरम कर ली है तो इसमें दो बड़े चम्मच ऑयल डाल देंगे। अब इसमें एक चम्मच तिल डाल देंगे, आधा चम्मच राई, एक हरी मिर्च बारीक कट की हुई, दस पंद्रह करी पत्ते और इसे एक मिनट तक फ्राई कर लेंगे। अब इसमें एक कप पानी डाल देंगे। तो इसी कप से हमने चने की दाल ली थी। इसमें अब दो चम्मच नींबू का रस डालेंगे, एक चम्मच चीनी और इसे बॉईल होने देंगे। और जब यह बॉईल होने लगे तो इसमें यह खमनी डाल देंगे और अब इसे हम मिक्स कर देंगे। अब इसमें हम हरा धनिया डाल देंगे और इसे भी अब अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और सर्व करने के लिए एक प्लेट में निकालेंगे। अब इसमें थोड़े सेव डाल देंगे, थोड़ा सा हरा धनिया और थोड़े से बारीक कट किए हुए टमाटर डाल देंगे। और यदि आप प्याज खाते हैं तो बारीक कट की हुई थोड़ी सी प्याज भी इसमें डाल सकते हैं। तो लीजिए, हमारा कम तेल का बिना लहसुन प्याज का टेस्टी नाश्ता बनकर रेडी है। I hope कि आपको यह रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आई तो प्लीज़ लाइक शेयर करें और न्यू है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ। Thank you.